आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, current affairs, UPSC, CSC, NCERT, banking सबके कोर्सेज हमने लॉन्च कर दिए हैं। आप जाइए, अवेल करिए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो आज हम बात करेंगे el chapo की पत्नी की। el chapo के बारे में आपको पता ही है, बहुत खतरनाक ड्रग लॉर्ड। ये सब शुरू हुआ था दोस्तों पाब्लो एस्कोबार से, कोलंबिया के इतने खतरनाक ड्रग लॉर्ड जिसने पूरे देश को ही खरीद लिया था। कई बार मैंने ये बातें बताई हैं। अब हम el chapo की बात करेंगे। el chapo के पे भी मैंने लेक्चर्स लिया है, ये बड़े इंटरेस्टिंग लेक्चर्स होते हैं। तो इनकी जो वाइफ है, अब इनको भी जेल में डाल दिया गया है। बात करेंगे क्यों। चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करो, इंस्टा पे फॉलो करो, टेलीग्राम पे हो। तो el chapo गजमैन की जो वाइफ है, ठीक है, पहले el chapo के बारे में आप समझिए कौन है el chapo. El chapo पांच फीट छह इंच खाली इसकी हाइट है। इसको गिरफ्तार कर लिया था पिछले साल। मेक्सिको का बहुत बड़ा ड्रग लॉर्ड है, लीडर है सिनालोआ कार्टेल का। देखो मेक्सिको पे मैंने लेक्चर लिया है, वहां पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, वहां पे ड्रग ट्रैफिकिंग है, वहां पे आ, ऐसे किडनैपिंग बहुत आम बात है। मेक्सिको के बहुत सारे पार्ट्स ऐसे हैं जो जुर्म के चपेट में है और ये बहुत टाइम से हो रहा है। वॉर ऑन ड्रग्स मेक्सिको ने छेड़ा था, लेकिन अभी तक उसको कोई खास सफलता हासिल नहीं है। अब ये सब 1990 से ही शुरू हुआ था भैया। साउथ अमेरिका में, कोलंबिया में पाब्लो एस्कोबार ने ड्रग्स उगाना शुरू किया और उसके बाद मेक्सिकन्स की जरूरत पड़ी, मैक्सिकन ट्रेडर्स बने। जहां से ड्रग्स उगाते थे वो मेक्सिको को भेजा जाता था, वहां से फिर पूरी दुनिया में सप्लाई किया जाता था, अमेरिका में जाता था। और अब उसके बाद धीमे धीमे कार्टेल्स बनने लगे। काली ब्रदर्स आ गए, इसके बाद मिगुएल फीलिक्स आ गया, मेक्सिको का बहुत बड़ा ड्रग लॉर्ड। सिनालोआ कार्टेल दोस्तों बहुत बड़ा ड्रग लॉर्ड है। अब छोटे छोटे, मतलब कुछ छोटे ग्रुप्स, कुछ बहुत बड़े ग्रुप्स बन गए, जिसमें सिनालोआ कार्टेल सबसे बड़ा अभी तक माना जाता है। ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, 1980s में इसको स्टैब्लिश किया था, है ना। ग्रुप्स थे बेसिकली, इसमें सिनालोआ ने बाजी मारी कि कौन ड्रग्स लेगा और बेचेगा। इतना ज्यादा पावरफुल है अभी भी ड्रग ट्रैफिकिंग ऑर्गेनाइजेशन में, इतना ज्यादा पावरफुल है ये कुछ भी कर सकता है। इसी के पैरेलली चल रहा था मेडेलिन कार्टेल कोलंबिया में। तो ये जो ग्रुप्स हैं इनका दबदबा चलता है। क्या आप चाहेंगे मैं इस पे लेक्चर बना दूं? अगर आप चाहेंगे तो मैं बिल्कुल लेक्चर बनाऊंगा। कहां पे ये ऑपरेट करता है? सिनालोआ, दुरांगो, चियाना हुआ, साउथ अमेरिका के रीजन्स और मेक्सिको के रीजन्स। ओपीएम मारिजुआना प्रोड्यूस होता है और ये जो कार्टेल है ये हर जगह भेजता है, बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व हैं। और el chapo इसी का ही लीडर था 1990 से लेकर 2008 तक। इसने समझ लीजिए इतना सारा कोकीन और हीरोइन ट्रांसपोर्ट किया है अमेरिका में कि क्या बताएं, मेथ, कैनबिस, एमडीएमए सब। लेकिन जैसे ही el chapo को अरेस्ट किया, ये कार्टेल टूटा। अभी इसको इस्माइल जमादा क्या कहते हैं कि लीड करते हैं। इस समय सिनालोआ कार्टेल दुनिया का सबसे बड़ा ड्रग कार्टेल है और मैक्सिको का मोस्ट डोमिनेंट ड्रग कार्टेल है। ड्रग्स वाले करते क्या है ना, बड़े खतरनाक होते हैं ये। ये क्या करते हैं, ये सरकारों को इतना पैसा देते हैं क्योंकि ड्रग्स में बहुत पैसा है, इलीगल ड्रग्स में। मैंने बताया था ना, पाब्लो एस्कोबार ने तो पूरी सरकार को ही खरीद लिया था। क्या करेंगे आप, कैसे लड़ेंगे जब पूरी अथॉरिटीज ही आपके साथ हैं? नहीं कर सकते आप। और ड्रग्स तो ऐसी चीज है कि वो पूरी नस्लों को बर्बाद कर देती है, पूरे देश को बर्बाद कर देगी, सब कुछ सामने से निकल जाएगा और कोई कुछ नहीं कर पाता। चाह के भी इसका नशा, इसकी लत छूटती नहीं है। तो el chapo जो है दुनिया का सबसे खतरनाक ड्रग ट्रैफिकर माना जाता है। चौसठ साल का है ये, उन्नीस सौ सत्तावन में इसका जन्म हुआ था। चार पांच शादियां की हैं, उनमें से एक एमा कोरोनल ऑस्पेरो हैं, दो हज़ार सात में इसमें शादी की थी, जिनको अभी गिरफ्तार किया गया है। ये ब्यूटी क्वीन रही है और ये el chapo गजमैन की वाइफ है। बताइए, el chapo चौसठ साल, ये तीस साल। खैर ये सब तो चलता ही रहता है। और अभी इनको अरेस्ट किया गया। तो el chapo का दबदबा बहुत तेजी से बढ़ा है ना। बहुत गरीबी में गजमैन पैदा हुआ था, बहुत गरीब परिवार में पड़ा था। बचपन में इसको बहुत मारा पीटा जाता था, पिता ने इसको बहुत तोड़ा है। लेकिन धीमे धीमे इसको पता चल गया, गलत संगति में पड़ गया कि लोकल डीलर्स थे जो मारिजुआना बेचते थे, इसको पता चल गया कि कैसे मारिजुआना बेचना है। नाइनटीन सेवेंटीज में ये मार्केट उभर रहा था। फिर मेक्सिको का बहुत बड़ा drug lord, drug lord Miguel Felix, जिसपे नार्कोस आपने देखी है कि नहीं, नार्कोस सीजन थ्री, वो मिगुएल फीलिक्स पे बना है, देखिएगा आप जरूर। उसको सुपरवाइज करने लगा। फिर फीलिक्स को जैसे अरेस्ट किया, गजमैन ने पूरा ये जो सिनालोआ कार्टेल है ये अपने कब्जे में लिया। बहुत लंबी चौड़ी कहानी है, मैं बहुत ही कम समय में आपको समझा रहा हूं। और उसके बाद इसने पूरा का पूरा एम्पायर ही खड़ा कर दिया, अरबों का बिजनेस, खरबों का बिजनेस, अरबों का भी नहीं। और फिर इसको गिरफ्तार किया गया दो हज़ार उन्नीस में, इसको गिरफ्तार किया गया और इसको सजा दी गई। ठीक है, तो ये छोटी सी कहानी el chapo की। अगर आप चाहेंगे तो मैं इन पे सेपरेट बायोग्राफी बना दूंगा। तो अब इनकी जो बीवी है ऑस्पिरो, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। थर्सडे को अमेरिकन court में यह पेश हुई और इन्होंने एडमिट किया कि हां, मैंने अपने पति की हेल्प की है, जो मल्टी बिलियन डॉलर का क्रिमिनल एम्पायर है, ऐसे ही थोड़ी ना उसको जाने देंगे, बोला उन्होंने।
चार्जेस क्या क्या है? हीरोइन, कोकेन, मारुआना, मेथ जिसको बोलते हैं वो, बहुत बढ़िया बढ़िया सीरीज। ब्रेकिंग बैड तो मैंने ब्रेकिंग बैड से अच्छा कुछ देखा ही नहीं। गेम ऑफ थ्रोन्स और ब्रेकिंग बैड शानदार। मेथ जो है, मारुआना, कोकीन, हीरोइन, ये सब डिस्ट्रीब्यूट करती थी ये। मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी इस, इसके ऊपर लगा है। 31 साल की है ये, अभी मैंने बताया फरवरी से इसको अरेस्ट किया गया और अब इसको सजा दे दी गई है। एंथोनी नार्डोजी ने यह बोला है कि ये बहुत ही छोटा सा पार्ट है, सिनालोआ कार्टेल बहुत बड़ा है। अमेरिका में ड्रग्स को स्मगल करता है, अभी भी अमेरिका में ड्रग्स खत्म थोड़ी ना हुआ है। रोनाल्ड रीगन जब प्रेसिडेंट बने 1980 में, तब उन्होंने अमेरिका में गली गली में ड्रग्स बिकता था, ठीक है। 33 से 40% लोग, हर 100 में से 40 इंसान ड्रग्स लेते थे, बच्चे ड्रग्स लेते थे, स्कूलों में ड्रग्स। तब रोनाल्ड रीगन ने बोला कि इसको हटाना पड़ेगा। उनकी ड्रग्स की पॉलिसी बहुत शानदार थी। आप देख सकते हैं 4.5 लाख किलोग्राम ऑफ कोकीन, 90,000 kilogram of heroin, 45,000 kilogram of meth, 90,000 kilogram of marijuana. अरे बाप रे, इसकी कीमत पता है कितनी है? खरबों में, खरबों। इतनी कि आप, आप अगर इतना पैसा, इत, ये बेच के आप इतना पैसा कमा सकते हैं, आप 10 जन्म तक घर बैठे खा सकते हैं। 10 जन्म छोड़िए, आप पूरा देश खरीद सकते हैं इतना पैसा। ये कोरोनल ऑस्पिरो है, यही बताया है कि ये बहुत ही छोटी पार्ट है, it is very minimal participant in the drug empire. ये कुछ है ही नहीं, बड़े लोग तो कोई और हैं, ठीक है। पहले गजमैन चलाता था, 25 साल तक उसने चलाया, उसका रेन 25 साल तक चला है। तो यही चीज है। इसका अरेस्ट जो था वो बहुत ही बड़ा सरप्राइज था, क्योंकि अभी तक इसको अरेस्ट नहीं किया जा रहा था। लेकिन 2019 में जब गजमैन का ट्रायल हुआ तब यह पता चला कि इसने गजमैन की हेल्प की है, ठीक है। आपको बता दूं कि मेक्सिको में गजमैन को 2 बार अरेस्ट किया गया था, दोनों बार जेल तोड़ के भाग गया था। फिर कोरोनल ऑस्पिरो जो है ये एक तरीके से मीडिएटर थी। गजमैन बोलता था, ये कार्टेल तक मैसेज पहुंचाती थी, और जो बच्चे थे गजमैन के साथ, गजमैन के, उसके साथ भी साजिश रची इन्होंने, ताकि ड्रग्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके और जेल को कैसे तोड़ें ये, क्योंकि अभी तो El Chapo गजमैन जेल में है ना, सजा काट रहा है जिंदगी भर की। फिर कोऑपरेट ही नहीं कर रही है, कुछ इससे इन्वेस्टिगेट करे बता ही नहीं रही है। अब यही है कि इसको कम से कम सजा देंगे तब ये शायद बताए, क्योंकि बहुत ही छोटा, देखिए ये छोटी मछली है, ये फंसेगी तो बड़ी मछलियां भी तो फंसेंगी ना, है कि नहीं।
ये लेक्चर था दोस्तों, गिरफ्तार कर लिया गया और ऐसे ही होता है। ड्रग्स का बिजनेस बहुत प्रॉफिटेबल, बहुत कुछ। अब आप बोलेंगे सर एक बात बताइए, अरे अच्छा मैं पहले पूरा कर लूं, ड्रग्स का बिजनेस बहुत प्रॉफिटेबल, बहुत गुड, लेकिन आपको बता दूं कि ड्रग्स में ही सबसे ज्यादा सजा मिलती है। प्रॉफिटेबल तो है लेकिन सबसे खतरनाक इलीगल, अगर अथॉरिटीज पकड़ लेंगी तो जिंदगियां बर्बाद हो जाती हैं। और ड्रग्स एक ऐसी चीज है जो जिंदगियां क्या देशों को बर्बाद कर देता है। मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करूंगा कि अगर कोई भी इस तरीके के अभी शुरुआत है या ऐसी लत है तो बिल्कुल छोड़ दें, मदद लें, वरना सब खत्म, आपके सामने से सब खत्म हो जाता है, आपको पता नहीं चलता। ये सब खाली दूर से ही अच्छा लगता है, तो इसीलिए बिल्कुल दूर रहें। और बस यही था। और बाकी हमारा ऐप डाउनलोड करें, कोर्सेज को देखें, फीडबैक जरूर दें आपके बारे में, ऐप है कैसी, ये आप हमारी मेल्स, मेल पे दीजिए, मेल पे रिस्पॉन्स तुरंत आता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से Siddhant Agnihotri साइनिंग।